Astrology में कुंडली के टेंथ स्थान या दशम स्थान से व्यक्ति का कर्म देखा जाता है। वो इस जीवन में आया है अपना प्रारब्ध लेके तो कुछ ना कुछ कर्म करेगा। तो इसमें जो है वो क्या कर्म करेगा, सर्विस करे, बिजनेस करे, पॉलिटिक्स में जाए, किसी प्रोफेशनल कोर्स में को अडॉप्ट करे, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने या और तमाम चीज़ें हैं, एग्रीकल्चर से रिलेटेड काम करे, किस किस सब्जेक्ट को, किस फील्ड को अपना कैरियर बनाएगा तो जिससे उसकी आजीविका चल सके, ये टेंथ हाउस टेंथ के लॉर्ड से देखा जाता है। तो फिलहाल उसी कंटिन्यूशन में आज जो टॉपिक है वो डॉक्टर बनने के योग है। आपने देखा होगा कुछ व्यक्ति जो हैं वो डॉक्टर्स बनने के लिए बड़े इंटरेस्टेड रहते हैं, वो डॉक्टर की मेडिसिन की पढ़ाई करते हैं, डॉक्टर बनते हैं। तो ये इसी से रिलेटेड आज जो टॉपिक डिस्कस करेंगे कि डॉक्टर बनने के क्या योग होते हैं कुंडली में, इसके बारे में आपको बताएंगे। तो ऋषियों ने, हमारे ऋषियों ने वो तीन ग्रह मेन बताए हैं जो कि व्यक्ति को डॉक्टर बनाते हैं। वो है सूर्य, शनि और राहु। ये तीन ग्रह ऐसे हैं जो व्यक्ति को डॉक्टर बनाते हैं, सूर्य, शनि और राहु। अब इसके इसके अलावा ये सूर्य, शनि, राहु के अलावा भी और कुंडली में और भी ग्रह हैं जो कि डॉक्टर से कुंडली में देखने को मिलते हैं, वो उनके कारक ग्रह हैं। आप व्यक्ति को नहीं जानते, आप सिर्फ ये कुंडली देखकर ग्रहों का प्लेसमेंट, अरेंजमेंट, कॉम्बिनेशंस, उनके योग देख के आप बता सकते हैं ये व्यक्ति जो है मेडिसिन की पढ़ाई करेगा और वो फिर डॉक्टर बनेगा। तो इस चीज़ को हम कुंडली में कैसे देखें, क्योंकि हम व्यक्ति को नहीं जानते कि ये डॉक्टर हैं कि नहीं है, लेकिन फिर भी आप कुंडली देख के इस चीज़ को बता सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप देखें कुंडली में सूर्य को देखिए। तो सूर्य का देखना बहुत ज़रूरी है। सूर्य कुंडली में बहुत स्ट्रांग होने चाहिए। सूर्य क्या है? सूर्य जो है वो देवताओं के जो चिकित्सक हैं, डॉक्टर हैं, अश्विनी कुमार उनके फादर हैं, राइट। तो देवताओं के जो डॉक्टर्स हैं, अश्विनी कुमार ब्रदर्स हैं, तो उनके फादर हैं सूर्य। तो इस तरह से सूर्य जो है वो मेडिसिन से रिलेटेड है। इसके अलावा सूर्य आपको मालूम है कि वो लग्न के कारक हैं और वो स्वास्थ्य के कारक हैं, हेल्थ के कारक हैं, इसलिए इनको सूर्य को देखना ज़रूरी है। सूर्य जिस समय मॉर्निंग में सनराइज़ होता है तो आप देखिए वो पेड़ पौधे और सब चिड़ियाँ उड़ने लगती हैं और पेड़ पौधे जो हैं उनको वो उनसे सनलाइट लेके ऑक्सीजन बनाते हैं और प्राणियों को जीवन मिलता है उससे, वो उस ऑक्सीजन से प्राणियों को जीवन मिलता है, राइट। तो ये सूर्य जो है वो प्राणियों को जीवन देने वाले ग्रह हैं। और इसके अलावा ये अश्विनी कुमार जो डॉक्टर्स के डॉक्टर हैं देवताओं के, उनके फादर हैं और हेल्थ के कारक हैं, इसलिए सूर्य को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कुंडली में। सूर्य बहुत बढ़िया होने चाहिए डॉक्टर्स की कुंडली में। सेकंड नंबर आप देखिए मंगल को देखिए, राइट। तो मंगल को क्यों देखें? मंगल जो है ये साहस, पराक्रम और इसके अलावा निडरता इसके कारक हैं और उत्साह, उमंग, एनर्जी के कारक हैं। तो ये कई बार पेशेंट्स इतनी क्रिटिकल कंडीशन में आते हैं डॉक्टर के पास में कि ब्लड बह रहा है या हाथ पैर टूट गया उसका और वो बहुत तकलीफ़ में है, तो वो डॉक्टर उसको देख के घबराना नहीं चाहिए और वो बिल्कुल बोल्डनेस के साथ में उसका ट्रीटमेंट करे। तो स्पेशली सर्जन के लिए तो बहुत ही ज़रूरी है। सर्जरी करते समय बहुत ज़्यादा ब्लड निकल रहा है तो उस समय ऐसा ना हो कि वो डॉक्टर घबराए उसको देखे। तो वो वो साहस पराक्रम जो है वो मंगल देते हैं। तो मंगल की वजह से उनके अंदर एक बोल्डनेस आती है और निडरता आती है और वो इसलिए मंगल कुंडली में बहुत बढ़िया होना चाहिए। सेकंड, ये थर्ड जो प्लेनेट आप देखिए, बुध को देखिए। तो बुध जो है वो क्यों देखें? बुध जो है वो इंटेलिजेंसी, मेमोरी के कारक हैं। तो ये मेडिसिन की पढ़ाई बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है और बहुत ज़्यादा इसमें डॉक्टर्स को पढ़ना पड़ता है। तो इसमें इसलिए उनका, उनकी इंटेलिजेंसी, मेमोरी बहुत शार्प होनी चाहिए और बहुत इंटेलिजेंट होने चाहिए, तभी इस सब्जेक्ट को पढ़ पाएंगे। इसके अलावा आप गुरु को देखें तो गुरु जो है वो क्या है, ये गुरु जो है मोस्ट ऑस्पिशियस प्लेनेट हैं और ये इसके अलावा रोग जो होता है व्यक्ति का, उसको रोग को ख़त्म करने की शक्ति गुरु में होती है, राइट। कोई रोग है, कोई भयंकर रोग है, उस रोग को ख़त्म करने को, उसके कष्ट को कम करने की शक्ति बृहस्पति में है, इसलिए बृहस्पति कुंडली में अच्छा होना चाहिए, इसको आप देखिए। और इसके अलावा आप शनि को देखें तो ये सारे ग्रह आपको देखने हैं डॉक्टर की कुंडली में। तो शनि जो है मेडिसिन से रिलेटेड ग्रह हैं, क्योंकि ये रोग कारक इनको कहा गया है, ये है रोग के कारक हैं, रोग को पैदा करते हैं ये ये शनि जो है। और छः, आठ और बारह हाउस के कारक ग्रह हैं। सिक्स्थ हाउस रोग का घर है तो सिक्स्थ हाउस के कारक हैं। एट्थ हाउस जो है वो कोई बहुत ही भयंकर सीरियस बीमारी हो, क्रॉनिक डिसीज़ हो या इनक्योरेबल डिसीज़ हो, आयु और मृत्यु इसके कारक हैं। और ट्वेल्थ हाउस जो है वो व्यक्ति की हेल्थ जो ख़राब है या उसकी, उसको हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है, हॉस्पिटल से रिलेटेड हाउस जो है वो ट्वेल्थ हाउस और ट्वेल्थ का लॉर्ड है, तो इसको देखना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए शनि जो है वो छः, आठ, बारह के कारक हैं, शनि को आप देखिए, राइट। इसके अलावा आप चंद्रमा को देखिए। चंद्रमा को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि चंद्रमा बहुत ही सॉफ्ट ग्रह है। ये इंसान का मन है, उसकी फीलिंग्स हैं, उसके इमोशंस हैं, तो वो पेशेंट को देख के घबराना नहीं चाहिए। और इतना सॉफ्ट है कि अगर उस, उसके ऊपर अगर पाप प्रभाव नहीं है कुंडली में चंद्रमा के ऊपर, तो ऐसा व्यक्ति फिर वो अच्छा डॉक्टर नहीं बनेगा, वो हमेशा पेशेंट को देख के घबरा जाएगा। तो चंद्रमा के ऊपर कुंडली में आप देखिए, हमेशा डॉक्टर्स की कुंडली में पाप प्रभाव बहुत ज़रूरी है, होना चाहिए। अगर चंद्रमा के ऊपर पाप ग्रहों की युति हो, पाप ग्रहों की दृष्टि हो, तभी वो व्यक्ति सॉलिड बनता है और बिल्कुल वो निडर होता है और वो फिर उतना सॉफ्ट हार्टेड नहीं रहेगा और पेशेंट की तकलीफ़ को देख के घबराएगा नहीं। तो इसलिए चंद्रमा के ऊपर पाप पाप ग्रहों की युति हो या दृष्टि हो, ये बहुत ज़रूरी है। राहु और केतु, राहु और केतु को देखिए कुंडली में।
ये हमेशा डॉक्टर्स की कुंडली बहुत अच्छे होते हैं, राहु और केतु, क्योंकि राहु और केतु को सर्प माना गया है, सांप माना गया है, विष माना गया है। तो विषस्य विष औषधम ये कहा गया है, यानी विष ही विष की औषधि है, जहर ही जहर की औषधि है, दवा है। तो ये डॉक्टर्स की कुंडली में राहु और केतु हमेशा बढ़िया होते हैं, इनको आप देख लीजिए, राइट। इसके अलावा कुंडली में लग्न और लग्नेश आपको हमेशा बताते हैं, ये अच्छे होने चाहिए, इससे व्यक्ति की पर्सनैलिटी बढ़िया बनती है, उसकी हेल्थ अच्छी रहती है और उसका बिहेवियर, मेंटल एटीट्यूड सब बढ़िया रहता है, वो जीवन में प्रोग्रेस करता है। तो ये लग्न लग्नेश कुंडली में अच्छे होने चाहिए। इसके अलावा आप कुंडली में सिक्स्थ हाउस देखें, सिक्स्थ हाउस सिक्स का लॉर्ड देखिए, क्योंकि सिक्स्थ हाउस जो है रोग का घर है, तो रोग से रिलेटेड जो चीज़ें हैं और ये मैं बड़ी बीमारियों का घर है, तो सिक्स्थ हाउस सिक्स का लॉर्ड, इसको स्टडी करना ज़रूरी है। एर्थ हाउस एर्थ का लॉर्ड देखें, क्योंकि ये क्रॉनिक डिसीजेस, सीरियस डिसीजेस या इनक्योरेबल डिसीजेस, तो इसके अलावा आयु और मृत्यु इसके भी कारक हैं एर्थ हाउस। तो एर्थ हाउस और एर्थ का लॉर्ड, इसकी स्टडी ज़रूरी है। इसके अलावा ट्वेल्थ हाउस, ट्वेल्थ का लॉर्ड जो आपको बताया हॉस्पिटल से रिलेटेड, हॉस्पिटल में एडमिट होना, हॉस्पिटल का खर्च है, हॉस्पिटल से कितनी दिनों में छुट्टी मिल जाएगी, ये सारी चीज़ें हॉस्पिटल ये ट्वेल्थ हाउस ट्वेल्थ के लॉर्ड से देखना ज़रूरी है। तो ये कुंडली में सारी चीज़ें अगर कुंडली में स्ट्रांग हो, ये तो आपको बताया मेन जो चीज़ें हैं ये सब डॉक्टर्स की कुंडली में आपको देखना चाहिए। अगर ये कुंडली में स्ट्रांग हो, बली हो, इन पे शुभ ग्रहों की युति हो, दृष्टि हो और वेल प्लेस्ड हो, यानी केंद्र में एक चार सात दस में त्रिकोण एक पाँच नौ में हो, और इसके अलावा ये डिग्री वाइज बढ़िया हो, अपनी उच्च राशि में एग्जल्टेड राशि में हो, स्वराशि में हो, इतने स्ट्रांग होके और तब ये टेंथ हाउस टेंथ के लॉर्ड को प्रभावित करें, जो कर्म का स्थान है, कैरियर का स्थान है, तो टेंथ हाउस टेंथ के लॉर्ड को अगर ये प्रभावित करें। इसके अलावा जन्म लग्न, चंद्र लग्न, सूर्य लग्न, तीन तरह की लग्न है, तो अधिक से अधिक लग्न और लग्नेश यानी उनके लॉर्ड्स को प्रभावित करें, तब ये व्यक्ति डॉक्टर बनता है। तो इस चीज़ को आप कुंडली में आप देख सकते हैं, जितनी चीज़ें आपको बताई, और ये आप व्यक्ति को नहीं जानते, आप सिर्फ ये कुंडली में सारी चीज़ें देख के आप ये बता देंगे कि ये व्यक्ति मेडिसिन से रिलेटेड है, मेडिसिन से रिलेटेड है, उसी की पढ़ाई करेगा, डॉक्टर बनेगा। अब इसी से रिलेटेड बहुत सारे योग बताए गए हैं, जो कुछ आपको योग बताते हैं कि मान लीजिए कुंडली में लग्न या लग्नेश, लग्न या लग्नेश के ऊपर शनि राहु केतु का प्रभाव हो तो व्यक्ति डॉक्टर बनता है। आपको शुरू में बताया कि ये ऋषियों ने बताया है कि सूर्य शनि और राहु ये तीन ग्रह जो हैं वो व्यक्ति को डॉक्टर बनाते हैं। तो अगर लग्न या लग्नेश के ऊपर अगर इनका प्रभाव हो, यानी ये कुछ बैठ जाए, कुछ की दृष्टि हो जाए, सूर्य शनि राहु केतु का अगर असर होगा इसके ऊपर, लग्न लग्नेश के ऊपर, तो ऐसा व्यक्ति फिर डॉक्टर बनता है।
मान लीजिए लग्न में राहु हो, राहु यहीं बैठ गए लग्न में, और लग्नेश शनि, लग्ने, लग्न का लॉर्ड जो है शनि, मतलब मकर या कुंभ लग्न की कुंडली है, यहाँ पे अपने मित्र की राशि में राहु बैठे हुए हैं, और ये लग्नेश जो इसका शनि है वो टेंथ हाउस में यहाँ पे उच्च का होके बैठ जाए, यानी तुला राशि में उच्च के होके बैठ जाए, तो सात आठ नौ दस, देखिए सात राशि में यहाँ शनि बैठे और दस, दस या ग्यारह, दस नंबर की राशि का ये लग्न है मकर राशि, और इसमें राहु बैठे हुए हैं, तो ऐसा व्यक्ति डॉक्टर बनता है, राइट। लग्न में मान लीजिए सूर्य बैठ जाए, लग्न में सूर्य बैठे हों, इनके ऊपर शनि की दृष्टि हो जाए और कुंडली में बुध जो है बहुत स्ट्रांग हो, तो ऐसा व्यक्ति डॉक्टर बनता है। देखिए सारे वो वही सब ग्रह लौट फेर के आएंगे, सूर्य, मंगल, बुध, गुरु, शनि, चंद्र, राहु, केतु, और ये six house, eighth house, twelfth house, tenth house, tenth का लॉर्ड, लग्न, लग्नेश, इन्हीं सब में घूम घूम के ये सब जो है इस तरह के योग बनते हैं। तो लग्न में आपको बताया कि सूर्य हो, इस पर शनि की दृष्टि हो, और अगर बुध कुंडली में बहुत स्ट्रांग हो तो व्यक्ति डॉक्टर बनता है। लग्न में मान लीजिए शनि उच्च के होके बैठ जाए, मतलब यहाँ सात नंबर राशि है, सात नंबर में उच्च के होते हैं, तो शनि यहाँ उच्च के होके बैठ जाए, इनके ऊपर राहु की दृष्टि हो जाए तो व्यक्ति डॉक्टर बनता है, राइट। लग्न का लॉर्ड लग्नेश जो है, मान लीजिए शनि का शनि है, लग्नेश अगर शनि बनते हैं वो उच्च के होके टेंथ में बैठ जाएं, यानी टेंथ यहाँ पर सेवेंथ राशि में बैठ जाएं, तो लग्नेश शनि उच्च के होके टेंथ में बैठ जाएं, इनके ऊपर बृहस्पति की दृष्टि हो जाए तो शुभ ग्रह, ग्रह की दृष्टि है तो व्यक्ति डॉक्टर बनता है, राइट। लग्नेश शनि और बुध अगर ये एलेवेंथ में बैठ जाएं, लग्नेश शनि है और ये बुध के साथ मिलके एलेवेंथ लाभ स्थान में बैठ जाएं, रोग का स्थान है वो भी एलेवेंथ स्थान रोग का भी स्थान है, तो लग्नेश शनि प्लस बुध मिलके अगर एलेवेंथ स्थान में बैठ जाएं और फिफ्थ में यहाँ मंगल हो, फिफ्थ में मंगल हो तो व्यक्ति डॉक्टर बनता है। देखिए फिफ्थ हाउस में जो है वो ये अगर क्रूर ग्रहों का इफेक्ट होता है तो वो व्यक्ति को टेक्निकल एजुकेशन में ले जाता है, और मेडिसिन डॉक्टरी जो है एक वो टेक्निकल एजुकेशन है, तो यहाँ पर फिफ्थ में मंगल बैठे हुए हैं जो टेक्निकल साइड में ले जा रहे हैं, और लग्नेश शनि और बुध के साथ यहाँ पे यहाँ एलेवेंथ हाउस में बैठ गए, बिल्कुल आमने सामने बैठे हुए हैं, तो यहाँ पर ये टेक्निकल एजुकेशन में ले जा रहे हैं व्यक्ति को और वो डॉक्टर बन रहा है, राइट। सेकेंड हाउस, कुंडली का सेकंड हाउस देखिए, सेकंड हाउस में यहाँ सूर्य के साथ बुध बैठ गए, सूर्य प्लस बुध बैठ गए, और इसके अलावा सेकंड का लॉर्ड जो द्वितीयेश है, सेकंड का लॉर्ड वो मान लीजिए कि शनि है और फिफ्थ में बैठ जाए, राइट। तो अगर देखिए सेकंड हाउस में क्या बैठे आपको बताया, सेकंड हाउस में यहाँ पे सूर्य के साथ बुध बैठे, सेकंड का लॉर्ड शनि है, यानी दस नंबर या ग्यारह नंबर की राशि, इसका लॉर्ड शनि यहाँ फिफ्थ में बैठ गए, तो यहाँ फिफ्थ से देखिए सूर्य और बुध दोनों मेडिसिन से रिलेटेड ग्रह यहाँ बैठे हुए हैं सेकंड हाउस में, और शनि की दृष्टि देखिए, शनि यहाँ बैठे सेकंड के लॉर्ड बन के, तो यहाँ से सेवेंथ दृष्टि यहाँ पे आठ नौ दस, इनकी टेंथ दृष्टि यहाँ पर सेकंड हाउस में आ रही है, मतलब सूर्य बुध और शनि तीन ग्रहों का प्रभाव ये सेकंड हाउस और सेकंड के लॉर्ड पर है, इसलिए व्यक्ति डॉक्टर बनेगा, राइट।
सेकंड हाउस में मान लीजिए राहु बैठ जाए, राहु बैठ जाए, इनके ऊपर सूर्य और गुरु की दृष्टि हो जाए तो ऐसा व्यक्ति डॉक्टर बनता है। फिफ्थ हाउस देखिए, फिफ्थ हाउस में मंगल, शनि, राहु, केतु का प्रभाव हो तो व्यक्ति को टेक्निकल एजुकेशन मिलती है। जैसे आपको बताया कि फिफ्थ हाउस के ऊपर अगर क्रूर ग्रहों का इफेक्ट हो, मंगल, शनि, राहु, केतु का इफेक्ट होगा तो ऐसा व्यक्ति फिर टेक्निकल एजुकेशन में जाता है, यानी वो मेडिसिन साइड में जाएगा, राइट। सिक्स्थ हाउस, सिक्स्थ का लॉर्ड, मान लीजिए सिक्स्थ हाउस सिक्स के लॉर्ड का संबंध टेंथ हाउस टेंथ के लॉर्ड से हो जाए तो रोग का रोग का संबंध किससे हुआ? व्यक्ति के कर्म से, कैरियर से, तो ऐसा व्यक्ति जो है फिर डॉक्टर बनेगा, राइट। सिक्स्थ हाउस सिक्स के लॉर्ड का संबंध ट्वेल्थ हाउस ट्वेल्थ के लॉर्ड से हो जाए, हॉस्पिटल से हो जाए संबंध, तो व्यक्ति डॉक्टर बनेगा, राइट। टेंथ हाउस में यहाँ सूर्य प्लस बुध हो, मान लीजिए टेंथ हाउस है, इसको देखिए, तो टेंथ हाउस में सूर्य के साथ बुध बैठ जाए, इन इन पे अष्टमेश की दृष्टि हो जाए, अष्टम का जो लॉर्ड जो लॉर्ड जो है आयु मृत्यु का और भयंकर बीमारियों का, इनक्यूरेबल डिसीजेस का जो घर है, तो यहाँ पर टेंथ हाउस में सूर्य के साथ बुध बैठे हुए हैं, इनके ऊपर अष्टमेश, अष्टम के लॉर्ड की दृष्टि हो गई। और इसके अलावा लग्नेश जो है कुंडली में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, लग्न का लॉर्ड बहुत स्ट्रांग हो, तो ऐसा व्यक्ति डॉक्टर बनता है, राइट। टेंथ हाउस में मान लीजिए शनि जो है उच्च के हों या स्वग्रही हो जाए, यानी मतलब यहाँ दस नंबर राशि हो या ग्यारह नंबर तो स्वग्रही हो गए, टेंथ हाउस में सात नंबर राशि होगी तो उच्च के हो जाएंगे। तो टेंथ हाउस में शनि उच्च के होके बैठ जाएं या स्वग्रही होके बैठें, और इसके अलावा सिक्स्थ और एट्थ का लॉर्ड जो है वो नाइन्थ स्थान में बैठ जाए, छठे और आठवें का स्थान नाइन्थ में बैठे, ऐसा व्यक्ति डॉक्टर बनता है, राइट। फिर से देखिए, टेंथ हाउस में स्वग्रही या उच्च का होके शनि बैठा, दस नंबर या ग्यारह नंबर राशि में या सात नंबर राशि में शनि उच्च के या स्वग्रही होके बैठ गए, और छठे और आठवें जो रोग के स्थान है इनका लॉर्ड जो है वो नाइन्थ स्थान में बैठ जाए, ऐसा व्यक्ति डॉक्टर बनता है, राइट। और भी तमाम योग हैं। मान लीजिए कि चंद्रमा और शुक्र कुंडली में कहीं पे साथ में हो, चंद्र प्लस शुक्र हो, इनके ऊपर सूर्य की दृष्टि हो जाए, ऐसा व्यक्ति फिजिशियन बनता है, फिजिशियन बनता है, राइट। चंद्रमा शुक्र के ऊपर अगर सूर्य की दृष्टि हो जाए। टेंथ हाउस जो है कुंडली का देखिए, टेंथ हाउस में सूर्य प्लस शनि हो तो ऐसा व्यक्ति चाइल्ड स्पेशलिस्ट बनता है, बच्चों के स्पेशलिस्ट बनते हैं वो डॉक्टर। तो सूर्य और शनि क्या है, पिता पुत्र हैं, तो टेंथ हाउस में सूर्य के साथ शनि होंगे और और भी प्लैनेट्स अगर इनका असर आ रहा है तो वो व्यक्ति चाइल्ड स्पेशलिस्ट बनेगा, राइट। टेंथ हाउस में मंगल के साथ शनि बैठ जाए, मान लीजिए मंगल एंड शनि बैठे तो ऐसा व्यक्ति डेंटिस्ट बनता है, दांतों के डॉक्टर बनते हैं, राइट। कुंडली में मंगल, बुध, गुरु और शनि अगर बहुत स्ट्रांग हो तो ऐसा व्यक्ति डेंटिस्ट बनता है, दांतों के डॉक्टर। कुंडली में मंगल, बुध, गुरु और शनि ये चारों ग्रह कुंडली में बहुत स्ट्रांग हो, डिग्री वाइज अच्छे हों, शुभ ग्रह की युति दृष्टि हो, वेल प्लेस्ड हो, केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, तो ऐसा व्यक्ति डेंटिस्ट बनता है, दांत का डॉक्टर बनता है, राइट।
टेंथ हाउस में, ये जो कुंडली का टेंथ हाउस है, इसे मान लीजिए सूर्य, गुरु और शुक्र बैठ जाएं, सूर्य, गुरु और शुक्र बैठ जाएं, ऐसा व्यक्ति फिर गायनेकोलॉजिस्ट बनता है, वो स्त्री रोग विशेषज्ञ। और नियोनेटोलॉजिस्ट यानी शिशुओं के जो डॉक्टर स्पेशलिस्ट होते हैं, नियोनेटोलॉजी में जो एक्सपर्ट होते हैं नियोनेटोलॉजिस्ट, तो गायनेकोलॉजिस्ट और नियोनेटोलॉजिस्ट बनते हैं अगर टेंथ हाउस में यहाँ सूर्य, गुरु और शुक्र बैठ जाएं, राइट। सर्जन्स जो बनते हैं, देखिए सर्जन के लिए क्या योग है, सर्जन्स के लिए टेंथ हाउस में सूर्य के साथ मंगल बैठ जाए, क्योंकि सर्जन के लिए बोल्डनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सूर्य और मंगल दोनों यहाँ बैठ के दिग्बली हो गए, दिशाबली हो गए, बहुत स्ट्रांग हो गए, तो सूर्य और मंगल दोनों योग कारक होने चाहिए। तो टेंथ हाउस में अगर सूर्य के साथ मंगल बैठ जाए, ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा एक सर्जन बनता है, राइट। टेंथ हाउस में तुला राशि हो, लिब्रा राशि, इसमें मंगल बैठ जाए तब भी व्यक्ति जो है सर्जन बनता है। टेंथ हाउस में सूर्य के साथ शुक्र बैठ जाए तब भी व्यक्ति सर्जन बनता है। टेंथ हाउस में मंगल के साथ केतु बैठ जाए तो मंगल प्लस केतु, केतु भी मंगल की तरह बिहेव करते हैं, तो बहुत ज़्यादा बोल्ड होगा आदमी और बढ़िया सर्जन बनेगा वो, मंगल प्लस केतु, राइट। कुंडली में कहीं गुरु के साथ केतु बैठ जाए, गुरु प्लस केतु, तो ऐसा व्यक्ति होम्योपैथी डॉक्टर बनता है। इस तरह से बहुत सारे योग हैं, हमने कुछ इंपॉर्टेंट योग आपको बताए हैं। तो इस चीज़ को कितने बढ़िया तरीके से देखिए ऋषियों ने एक्सप्लेन किया है कि ये इसके लिए आप डॉक्टर्स की कुंडली में आप ये सब चीज़ें देखिए कि आप डॉक्टर को, उस व्यक्ति को आप नहीं जानते, आप सिर्फ कुंडली में इन ग्रहों के कारक ग्रहों को देखिए, इनसे रिलेटेड योगों को देख के आप डिसाइड कर सकते हैं, बता सकते हैं ये व्यक्ति मेडिसिन साइड में जाएगा और डॉक्टर बनेगा, राइट। तो ये मेडिसिन से रिलेटेड जो है बहुत बढ़िया सब्जेक्ट है, बहुत बढ़िया टॉपिक है डॉक्टर बनने की योग, इसको आपको बताया। इसमें सूर्य, मंगल, बुध, गुरु, शनि, चंद्र, राहु और केतु ये अच्छे होने चाहिए कुंडली में। चंद्रमा के ऊपर पाप प्रभाव होना चाहिए। इसके अलावा आप sixth house, eighth house, eleventh house, twelfth house को देखें, इनके लॉर्ड्स को देखिए, और ये सब अगर कुंडली में स्ट्रांग होके टेंथ हाउस, टेंथ के लॉर्ड को प्रभावित करें, या तीन तरह की लग्न है, जन्म लग्न, चंद्र लग्न, सूर्य लग्न, इन इन लग्नों को और इनके लॉर्ड्स को अगर प्रभावित करें तो व्यक्ति फिर डॉक्टर बनता है, राइट। इस सब्जेक्ट को आप ध्यान से देखिए, स्टडी करिए, बहुत ही बढ़िया इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। मैं खुद एक डॉक्टर हूँ, इसलिए आपको काफ़ी डिटेल में बढ़िया तरीके से बताया इस चीज़ को। ये Lecture नंबर 293 है। तो एक के बाद एक आपको सब्जेक्ट्स हम बताते जा रहे हैं जो कैरियर से रिलेटेड हैं। तो आज आपको ये मेडिसिन से रिलेटेड डॉक्टर बनने के योग बताए, इसको आप ध्यान से देखें, स्टडी करिए। किसी ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब करिए, और जिससे कि आपको एक के बाद एक लेक्चर्स मिलते जाएं और आप इन सब्जेक्ट्स को आसानी से समझ सकें। Thank you.